आज हम बनाएंगे बहुती ईजी और इंस्टेंट बनने वाली हल्दी पालक सूप जिसे हम विद्धाउट ओईल बनाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एक पैन में हमने पानी ले लिया है उसमें थोड़ा साल्ट डालेंगे और दो कप के अराउंड हम स्पिनिच डाल देंगे कट करके अब पांच मिनिट के लिए से वॉयल करेंगे फिर ठंडा करके पानी हटाके से ब्लेंट कर लेंगे अब एक सूखा पैन ले लेंगे उसमें ह डाल रही हो एक बुल चिकन स्टॉक अगर आप चाहो तो इसमें वेजिटेबल स्टॉक भी डाल सकती हो नॉर्मल पानी से भी काम चल जाता है लेकिन स्टॉक डालने से टेस्ट बहुत ही जिदा इन्हेंस होता है और थोड़ा ज्यादा ही हल्दी बनता है अब इसमें हम वन पिंच के अरौंड सेंधा नमख और वन पिंच के अरौंड डालेंगे ब्लैक पेपर पाउजर आप चाहो तो नॉर्मल सॉल्ट डाल सकते हो इसे मिक्स करेंगे और पांच मिनिट के लिए पकने देंगे तो पांच मिनिट बाद हमारी सूप बनके रेडी है बहुती ज़्यादा टेस्टी और बहुती स्यादा हल्दी आप इस रेसिपी को अपने विटलस जन्नी में शामिल कर सकते हो नॉर्मली भी आप इसे कंजियूम कर सकते हो मैं इसे टिनर में लेना पसंद करती हूँ आप इस रेसिपी को जरू से ट्राइ करना अगर आपको मेरी विडियो अच्छी लगी तो फिर लाइक कमेंट शेयर जरूर करना थैंक यू फॉर वाचिंग